नमस्कार दोस्तों, welcome to Unnati competition classes. Unnati competition classes में आप सभी का फिर से एक बार हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बेसिक क्वेश्चंस की, जो आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होंगे और इतने क्वेश्चंस कम से कम आपको पता होने ही चाहिए। जिस तरह से आप एक छोटा सा इंटरव्यू देने जाते हैं किसी प्राइवेट कंपनी में, उससे संबंधित हर छोटी से छोटी बातों का आप ध्यान में रखते हैं, जैसे कि रिज्यूम कितना लेंथी होना चाहिए, रिज्यूम में मैं क्या बात लिखूं और क्या नहीं, सबसे पहले अपना नाम लिखूं तो उसके बाद क्वालिफिकेशन लिखूं या फिर फैमिली के बारे में बताऊं, या फिर अपने एक्सपीरियंस कपड़े पहन के जाऊं, शर्ट कौन सी पहनूं, प्लेन या लाइनिंग वाली, शूज़ कौन से कलर के पहनूं, या हेयर स्टाइल कौन सा रखूं, प्रेजेंटेशन अपना किस तरह से रखूं। दुनिया भर के सवाल के जवाब आप तलाश करने में निकल जाते हैं इंटरव्यू देने से पहले। उसी तरह से अगर आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो बच्चों, तो आपको कुछ बेसिक स्टैंडर्ड क्वेश्चंस पता होने चाहिए। उन सभी क्वेश्चंस को आपने टिप्स पर याद रखना है। जैसे ही एग्जाम में वो घुमा फिरा के आपसे क्वेश्चन पूछेगा, आपको पता होना चाहिए उसका राइट आंसर क्या है। ये जो पार्ट होगा ये होगा वन लाइनर जी के का। एक लाइन में मैं इसके आपको आंसर पढ़ के बताऊंगा, आपको समझाऊंगा। आप इन सभी क्वेश्चंस को पेन डाउन कर लीजिएगा और उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक करना मत भूलिएगा, और अगर आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो वीडियो के एंड में आप डिसाइड करना कि आपको सब्सक्राइब करना है या फिर नहीं। सब्सक्राइब पे क्लिक करने से पहले आप इस चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे वॉच करिए, देखिए कि वहाँ पे जो भी वीडियो है आपके लिए कितना यूज़फुल होंगे और कितना हेल्पफुल आपकी कर सकते हैं। तो अगर ये चैनल आपकी हेल्प करेगा तभी सब्सक्राइब करना, अन्यथा मत करना। तो प्यारे बच्चों, विदाउट एनी डिले शुरू करता हूँ आज का अपना ये video part one.
Someone else that I forgot about myself. Yeah. Cruising through the city all by myself. Cause everybody tell me that I need.
Question number one, Bharat ने तीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को संयुक्त राष्ट्र संघ की सदस्यता ग्रहण की। यहाँ पे जो आपको याद करने वाला जो की है वो है आपका तीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस। आप इसको राइट डाउन करिए, इसको याद करिए। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि यूनेस्को की स्थापना कब हुई थी। यूनेस्को की स्थापना हुई थी सोलह नवंबर उन्नीस सौ पैंतालीस को।
सर्वप्रथम एशियाई खेलों में ग्यारह देश सम्मिलित हुए थे। यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन है कि एशियाई खेलों में टोटल कितने देशों ने पार्टिसिपेट करा? ये करा ग्यारह देश ने। लोहे का सबसे शुद्धतम रूप कौन सा होता है? पिटवा लोहा। ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है और ये काफ़ी बेसिक क्वेश्चंस है, आप सबको पता होना चाहिए। बढ़ते हैं आगे अगले क्वेश्चंस की ओर कि विश्व में मक्खन का सर्वाधिक उत्पादन रूस में किया जाता है। सबसे ज़्यादा जो बटर होता है, जो मक्खन होता है, वो कहाँ पर पाया जाता है? वो पाया जाता है आपका रूस में। अगला क्वेश्चन है, नर्मदा नदी को गुजरात की जीवन रेखा कहा जाता है। एग्जाम में कुछ इस तरह से क्वेश्चन पूछेगा कि गुजरात की जीवन रेखा कहलाने वाली कौन सी नदी है, उसका नाम क्या है। आपको चार ऑप्शन देगा, बट आपको याद रखना है नर्मदा नदी। इसी के साथ एक क्वेश्चन, बेसिक क्वेश्चन एक और बनता है कि दक्षिण की गंगा किसको कहते हैं? इसका आंसर है गोदावरी। अगला क्वेश्चन, भारतीय राज्य हरियाणा में प्रवाहित होने वाली एकमात्र नदी कौन सी है? यह है घग्गर। घग्गर। अगला क्वेश्चन, अमृतसर के स्वर्ण मंदिर का निर्माण गुरु अर्जुन देव ने पंद्रह सौ सतहत्तर ईस्वी में करवाया था। किसने करवाया था? गुरु अर्जुन देव ने। और कब कराया था, वो साल क्या था? पंद्रह सौ सतहत्तर ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है कि फेस्टिवल का नगर के रूप में किसको जाना जाता है? कौन सा स्टेट है जहां पे मैक्सिमम फेस्टिवल सेलिब्रेट करे जाते हैं? इसका राइट आंसर है तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूरेनियम को आशा की धातु तथा प्लूटोनियम को डर की धातु, मतलब भय, भय की धातु जो होती है वो होती है प्लूटोनियम, और आशा की धातु किसको बोलते हैं? यूरेनियम को। अगला क्वेश्चन है, जीवन रक्षक धातु कौन सी होती है? रेडियम। तथा पारे को बोलते क्या हम लोग? तीव्र चांदी। पारे को बोलते हैं तीव्र चांदी। और जीवन रक्षक धातु कौन सी होती है? ये होती है रेडियम। दोनों में से कुछ भी वो क्वेश्चन में पूछ सकता है और कंफ्यूज होने की आवश्यकता आपको बिल्कुल नहीं है। अगर आप पेन डाउन कर रहे हैं, सही समय पर उसको रिवाइज कर रहे हैं, तो आपको डरने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। विश्व की सबसे बड़ी बैराज पश्चिम बंगाल में गंगा नदी पर बनी कौन सा बैराज है? वो है फरक्का बैराज। फरक्का बैराज।
अगला क्वेश्चन, विश्व का सबसे चौड़ा जलप्रपात लाओस का खोन जलप्रपात है। सबसे चौड़ा जो जलप्रपात है वो कौन सा है? यह है खोन जलप्रपात। इसका नाम आप याद रखिएगा। बढ़ते हैं आगे। नेशनल पुलिस एकेडमी कहाँ पर है? हैदराबाद में। फिनलैंड की राजधानी हेलसिंकी है। देश में नहरों द्वारा सबसे अधिक सिंचाई कौन सी स्टेट में होती है? इसका राइट आंसर है उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में मैक्सिमम जो सिंचाई होती है खेतों की वो किसके द्वारा होती है? नहरों के द्वारा। भारत की सबसे पुरानी नहर ग्रांड एनिकेट कहाँ पर है? यह है कावेरी नदी पर। कावेरी नदी कहाँ पर है? तमिलनाडु में। अगला क्वेश्चन है, मवेशियों में खुर रोग विषाणु द्वारा होता है। अगला क्वेश्चन, स्वतंत्र भारत का प्रथम बजट को किसने प्रस्तुत करा था? ये करा था जॉन मथाई ने। ये ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने भारत की आज़ादी के समय प्रथम बजट प्रस्तुत करा था। अगला क्वेश्चन है कि प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी, ठीक है, और बोला गया तथा पाकिस्तान के नेता कौन थे? जुल्फिकार अली भुट्टो या जुल्फिकार भी बोलते हैं इनको, अली भुट्टो के बीच में एक समझौता हुआ था, उसका नाम क्या था? उसका नाम था शिमला समझौता। कब हुआ था? एग्जाम में मैक्सिमम ये पूछता है कि शिमला समझौता कब हुआ था? उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ तिहत्तर। तो डायरेक्ट आपको याद करना है किस किस के बीच में हुआ था, कब हुआ था। ये हुआ था नाइनटीन सेवेंटी टू में। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेशनल केमिकल लेबोरेटरी कहाँ पर स्थित है? यह है पुणे में। संसार में सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? मंदारिन। ये कहाँ की है? चीन की। मुगल गार्डन एवरी ईयर प्रत्येक वर्ष कहाँ पर लगता है? राष्ट्रपति भवन में, और ये कहाँ पर है? दिल्ली में। केरल का उच्च न्यायालय कहाँ पर स्थित है? यह है एर्नाकुलम में। केरल की बात कर रहा है, केरल का उच्च न्यायालय कहाँ पर स्थित है? यह है एर्नाकुलम में। हेलमुट कोल जर्मनी के चांसलर थे।
विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है दस अक्टूबर को। अगला क्वेश्चन, होम्योपैथ की खोज किसने करी थी? हैनीमैन ने। हैनीमैन ने होम्योपैथ की खोज की थी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। विश्व की प्रथम महिला अंतरिक्ष यात्री वैलेंटीना तेरेस्कोवा थी। प्रथम महिला अंतरिक्ष यात्री, वो भी कहाँ की? पूरे विश्व की। ये पूरा क्वेश्चन आप ऐसे ही नोट करेंगे, इसमें कुछ चेंज नहीं करना आपको। आगे बात करते हैं हम लोग, बाल दिवस कब मनाया जाता है? चौदह नवंबर को। प्रथम वित्त आयोग का गठन उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। नागरिक उड्डयन प्रशिक्षण केंद्र कहाँ पर है? इलाहाबाद में। सन सोलह सौ नब्बे में भारतीय नगर कोलकाता की स्थापना जॉब चार्नॉक ने की थी। अगला क्वेश्चन है, झील के अंदर झील कहाँ पर स्थित है? यह है कनाडा में, मेनिटू के नाम से। काला पर्वत कहाँ पर स्थित है? यह है भूटान में। गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? यमुना। कहते हैं ना गंगा यमुना, गंगा के साथ यमुना का नाम ऑटोमेटिक हमारे जबान पर आ जाता है, तो मतलब गंगा की सहायक नदी कौन सी हो गई? यमुना। देश का सबसे बड़ा पृष्ठ प्रदेश वाला बंदरगाह कौन सा है? कैलकाटा। अगला क्वेश्चन है, विश्व की सबसे प्राचीन ज्ञात लिखित भाषा कौन सी है? सुमेरियन। अगला क्वेश्चन, भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ इक्यासी में। सर्वप्रथम इंडिया शब्द का प्रयोग किसने करा था? हमारे भारत के लिए, हम भारत को इंडिया भी कहते हैं, इस ये जो इंडिया वर्ड था सबसे पहले किसने यूज करा था भारत के लिए? ये थे यूनानी। ये क्वेश्चंस काफ़ी बेसिक क्वेश्चंस है, अधिकांश बच्चों को पता होगा, नहीं पता तो आप नोट करिए इसको, इसे भी आप स्किप नहीं कर सकते। रबड़ जो ये पौधा होता है कौन सी जलवायु में पनपता है? तो इसका राइट आंसर है भूमध्य रेखीय। दिल्ली के लाल किले में स्थित एक मोती मस्जिद है, वो मोती मस्जिद किसने बनवाई थी? उसका नाम उसका नाम है औरंगजेब। उन्नीस सौ नौ के अधिनियम के तहत मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन की व्यवस्था की गई थी। किस अधिनियम के द्वारा मुसलमानों के लिए एक अलग से निर्वाचन आयोग की व्यवस्था की गई थी? यह अधिनियम था उन्नीस सौ नौ ईस्वी का अधिनियम।
एक सौ अस्सी डिग्री देशांतर रेखा को अठारह सौ चौरासी में वॉशिंगटन विधानसभा में अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा माना गया है। प्रथम फील्ड मार्शल जनरल मोसिंग सो थे। राष्ट्रपति अनुच्छेद एक सौ तेईस के अंतर्गत क्या जारी करता है? ये करता है अध्यादेश। राष्ट्रपति अध्यादेश कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत करता है? एग्जाम में अगर कुछ इस तरह से क्वेश्चन पूछ ले घुमा फिरा के, तो आपको ये दोनों चीजें याद रखनी है। अनुच्छेद एक सौ तेईस, अध्यादेश, फिर लिखिए राष्ट्रपति। अगला क्वेश्चन है, अकबर ने मोहम्मद हुसैन कश्मीरी को जड़ी कलम की उपाधि दी थी। किसने किसको जड़ी कलम की उपाधि दी थी? अकबर ने दी थी। किसको? मोहम्मद हुसैन कश्मीरी को। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। फर्स्ट विश्व कप हॉकी का आयोजन कब करा गया था और कहां पर? ये करा गया था नाइनटीन सेवेंटी वन में। कहां पर? बार्सिलोना में। अगला क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक प्रजाति कौन सी होती है? कॉकेसॉइडस। कॉकेसॉइडस। वाटर पोलो के प्रत्येक पक्ष में कितने कितने खिलाड़ी होते हैं? सात सात खिलाड़ी, सेवन सेवन। और क्रिकेट में ग्यारह ग्यारह खिलाड़ी। नेहरू ट्रॉफी हॉकी खेल से संबंधित है। वर्ष का प्रथम grand slam tennis tournament Australian Open होता है। अगला क्वेश्चन है, क्रिकेट के खेल में पंपिंग क्रीज की माप कितनी होती है? चार फुट। भारत में कितनी समाचार एजेंसियां हैं? Total five. ये है आपका राइट आंसर फाइव। बोफोर्स नाम की तोप कहाँ पे बनाई जाती है? ये बनती है स्वीडन में। वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर हमला कब हुआ था? ग्यारह सितंबर दो हज़ार एक को। चीन ने उन्नीस सितंबर उन्नीस सौ बासठ को भारत पर आक्रमण किया था। नाइनटीन सिक्सटी टू में चीन ने हमारे ऊपर क्या करा था? आक्रमण करा था। अगला क्वेश्चन है, ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना कब हुई थी? नाइनटीन थर्टी सिक्स में। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? सत्ताईस सितंबर को। यूनिसेफ दिवस ग्यारह दिसंबर को। प्रथम बार भारत में आई ए एस की परीक्षा, जो आप यू पी एस सी के एग्जाम बोलते हैं, ये उसकी बात कर रहा है यहाँ पर। परीक्षा कब हुई थी, वो साल कौन सा था? वो साल था नाइनटीन फोर्टी सेवन।
सीरिया की राजधानी दमिश्क। सीरिया की राजधानी क्या है? दमिश्क। बोलिविया की राजधानी क्या है? लापाज। वर्जिन एयरलाइंस ब्रिटेन देश की है। प्रोफेसर सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र कहाँ पर है? आंध्र प्रदेश में। आंध्र प्रदेश में। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय सेना का सर्वोच्च पद जनरल होता है। नेशनल टेनिस एकेडमी कहाँ पर है? गुड़गांव में स्थित है। कावेरी जल विवाद के निपटारे के लिए कावेरी जल न्यायाधिकरण का गठन दो जून उन्नीस सौ नब्बे को हुआ था। कल्पना चावला की मृत्यु कब हुई थी? काफी फेमस पर्सनालिटी थी ये। एक फरवरी दो हज़ार तीन को। कौन से यान के अंतर्गत कोलंबिया यान की दुर्घटना से? नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्म कब हुआ था? तेईस जनवरी अठारह सौ सत्तानवे को। अठारह सौ सत्तानवे ईस्वी में कहाँ पर? उड़ीसा में, कटक में। संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव हैमरशोल्ड उन्नीस सौ तिरेपन टू उन्नीस सौ इकसठ की मृत्यु उन्नीस सौ इकसठ में विमान दुर्घटना में हुई थी। उड़ीसा राज्य बिहार से उन्नीस सौ छत्तीस में अलग हुआ था। उड़ीसा पहले किसका था? बिहार का एक संयुक्त एक राज्य था, लेकिन ये बाद में अलग हो गया। कब हुआ? उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में। बौद्ध धर्म की स्थापना छठी शताब्दी ईसा पूर्व में हुई थी। अनालेकटस कन्फ्यूशियस की पवित्र पुस्तक है। ये किसकी पवित्र पुस्तक है? यह है कन्फ्यूशियस की। नाम क्या है पुस्तक का? अनालेकटस। दोनों नाम आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, पिकिंग कन्फ्यूशियस का एक पवित्र स्थल है। कन्फ्यूशियस का पवित्र स्थल कौन सा है? पिकिंग। और पवित्र पुस्तक की बात करी जाए अनालेक्टस या अनालेक्टस। तो बच्चों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और ये सभी क्वेश्चंस मैं अगेन रिपीट कर रहा हूँ, बहुत बेसिक क्वेश्चन थे। ये सभी क्वेश्चंस आपको पता होने चाहिए थे। अगर नहीं पता, अगर आपने पेन डाउन करे हैं, सभी क्वेश्चंस अपने नोट्स में लिखे हैं तो बहुत अच्छी बात है। और सही समय पर इसको आप रिवाइज कर लीजिएगा। Thanks for watching this video. मिलता हूँ जल्द एक नए वीडियो के साथ में। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ इसको लाइक करिएगा और आपके जितने भी फ्रेंड, जो भी फ्रेंड कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं उस उन तक इस वीडियो को प्लीज़ शेयर करना मत भूलिएगा। Bye bye, take care and all the best.